हेलो स्टुएंट्स आपका फिर से सोगत किया जाता है हमारे नए चैनल एसोल डिफेंस में आज आपने इस वीडियो पर क्लिक किया तो आज आपको फादरी होने वाला है क्योंकि जिन बच्छों को भी इंग्लीज का पेपर है एसोल का यह क्लास 12 का उसके लिए हम राइटिं और यह वीडियो 12 क्लास यह 11 के बच्छों के लिए भी उस्विल है अगर आप इस वीडियो पर क्लिक किया तो आप यहां से सारे फॉर्मेट से लेकर जाएंगे चलिए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले हम लेकर आ जाते हैं लेटर राइटिंग का फॉर्मेट सबसे पहले आ यह वह बना सल्यूशन डियर सल्यूशन में लग क्या बोलना चाते हैं यह सार रिस्पेटिव फूल सर मैडम कुछ में लिख सकते हैं तो सब्जेक्ट में चीज होती है कि सब्जेक्ट फिर आपको बाड़ी टूलेटर इसमें आपको तीन प्याग्राफ लिगने सब सबहले में आपको introduction देना है उसके बाद में आपको उसका वो देना है conclusion देना है उसके बाद आपको उसके points देना है इतने तीन पॉइंट लिख देंगे फिर आपको thank you for the consideration फिर आपका यॉर इस इंसरे नहीं और signature यह होगा आपका formal signature जो आपका एडिटर को नहीं होगा सीधा होगा जो आपका और यहाथ आपका informal letter format जिसमें सिवाव को address लिखना हो तो sender का और date लिखी फिर उसका नाम लिखा body of the letter फिर paragraph लिख दिया कि आज कुछ भी पूछने के लिए जैसे कोई book के बारे मुलिया किसी की तबित भूली उस टाइप से होता है इंफॉर्मल लेटर आस्क फॉर्म वेल्बिंग वाव दिपर संदी में रिजर्ट तो राइट दाल है कि हमने लाटर की लिखा उसका रिजन और लास्ट में सब्सक्राइब को लिख रहा है जो आप राइट चैन्ड में यह आपको लेफ्ट अंड में लिखना है गल्दी सब्सक्राइब उदर हो गया दा में जर मॉडर मॉर्डर रेस्टोरेंट सक्टेश वासी चैन जुलाई 2010 लिए सर्मेडा आइम राइटिंग तो कंप्लेंड अ दिया क्या कंप्लेंट फिर कॉंड कॉलिजन लिखा फिर बताया कि आपको यह चीज़े साही करने चीज़े यह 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 फिद्फुली शाइन फिर मैं के नाम अब यह दूसरा आगे एडिटर एडिटर के ज्यादा आते हैं आपके सोल में तो आभी वाला जोजू कर फिर अपना पॉइंट लिख दिया इंफॉर्मेशन दिया आप किस चीज़ पर लिख रहे हैं उसके बारे में सॉलिशन दिये फिर लास्ट में कंक्लूजन दे दिया फिर ठेंकिंग यू यू यूर्स टोली सचिन सिना प्रेजिडेंट आर डव्य गीता कॉलनी यह हो गया लेटर का सब कुछ अब अगला आत्रा मां रिपोर्ट राइटिंग फॉर्म है रिपोर्ट राइटिंग में क्या करना होता कुछ नहीं बस आपको एक अच्छी सी हैडलाइन आनी चाहिए फिर प्लेस और डेट फिर इंक्लूडिंग वही पैरग्राफ आपको सबसे पहले आपको लिखने इंफॉर्मेशन उसके बाद लिखने आपको कंक्लूजन लिख देना है उसके बारे मापको सजिस्टिट पॉलिक्स लें कि आपको यह चीजें सही करनी चाहिए लास्ट में लिख देना है आपको इसको अराम से चार से पांच वाइगर आपने लिखना है अ बाइस अपना फिर डिटेल्स लिखने है वाट वियर रेन वाइव यह सब कुछ आपको लिख देना है इसमें दो थिन पाइगा निकाल देना फिर अपना कमेंट्स और कंक्लूजन लिख देना है लास्ट में यह हो गए आपके रिपोर्ट राइटिंग फॉर्मेट जो कर सकते हैं अब आगे डायलोग राइटिंग डाइलोग राइटिंग में क्या रहना होता है उसमें आपको दो या तीन जहिते हैं कम सेकम दो होना चाहिए जिए दूर से बात करें है सबस्क्राइल ह। उसका नाम लिखना है जो बोलेगा मोना से डवार्ट आम टीचिंग स्टुडेंट बोलेगा सर्यू आपको खाने बताने जैसे दो चीज़े बात कर रहे हैं तो उन्हें को आपको लिखना है जो बोलेगा उसका नाम आगे जो बोल रहा हो जो आंसर देगा उसका नाम आगे फिर वो बोलेगा जो अब देख सकते हैं आपको सेंपल भी दिखा देगा डायलोग का जैक हाई एंटी और ने बोला है जैक आइंटी आपको बनानी है है व्यास कहा कए्व मना लीयाक बनानी इसमें डाय एंट्रिग नि रहें हो लिखने इस इताल DR हुं बलाहा स नौ में योटे है डायलोग का पॉर्ट से लिखना होता है अब लस्ट आगे आपका सिपीच्व जैटिंग थो सामॉंइट में इख श्रचम्त स्पीकर की प Capital Dip के चाहरा है रही है जो भी आपकी आप एंप के लिए उसकर कि यह प्यार सी ऑत मुगता है यहिए वहाँ स्पीकर मैं गे बिट सबीकर क ! तोपिन आपको को निक नहीं कि है कि आपके विजली चलिए ओर ये टाइमि टाइम के निम आ इस टाइए ऐसे कोई भी टॉपिक में तोपिक है और टाइज डेल विए जाथिक में ल bey तेम करेंड लेधिक रप सबस्क्रॉड ना ज़्त हुड और और हेडिंग तो होती है इसमें चार परदाफ लिखना है बस आपको खाने सी बना के लिखना है चलिए आपको एक ग्जाम्पल भी दिखा देते हैं यह स्कूल अपको वैलकम टू नशी प्रॉचा के लिखना अपको वैलकम को वैलकम को यह तीटिछ अविशन टेटिश अपीनिय विल्साम्पल लेक्टिट थेरी अज्टिट देटिश मित्पेन ओ को एक ऐछ वकूर में को ऌरफ एकर जोएपको भार देख लेगा हैं तो अप आप दो से तीन वार पढ़ लेंगे आपको फॉर्मिट यहाद हो जाएगे बागी आप अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक कर देंगे तो मैं अपना यह जो मैंने बनाया है पीडियाफ यह मैं टेलिग्राम पर डाल दूगा अगर आप सब बच् प्यार दिखाएंगे इस वीडियो पे तो आपको यह वीडियो जोरू मिलेगा तो आपको कोई प्टेंशल नेनिक जोरू नहीं है बस हमारे साथ जोड़ा है थैंक्स वर वाचिंग